हेलो दियर स्टुदेंट्स चेप्टर 2 लीनेर एक्वेशन इन वने वेरियेबल हम एक्सरसाइज 2.2 के कुशन नंबर 13 तक के हमने डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में अब हम कुशन नंबर 14 से स्टार्ट करेंगे कुशन नंबर 14 लक्ष्मी इस चेशर इन बैंक शीयस करन्सी नोटस आफ लेक्ष लूंट्स रूपीज रूपीज थे रूपीज तर्शूर्ट इस नंबर अफ थे नोट से लूटर इस तो रूपी तो रूपीज तो नंबर यहीज इस कुशन में हम को दिया है कि लक्ष्मी cashier है bank में और उसके पास 100 rupees के 50 rupees के और 10 rupees के notes है और उनके वो जो notes है उनका ratio है 2 ratio 3 ratio 5 और हमको और लक्षमी के पास total cash है 4 lakh rupees तो हमको हर एक प्रकार के कितने note है लक्षमी के पास वो हमको find out करना है solution given that the ratio of the number ratio of the number of rupees 100 rupees 50 and rupees 10 notes is equal to 2 ratio 3 ratio 5 अब यदि तीनो type के notes का ratio दिया है मतलब इसका ratio का common factor cancelled है so we assume that the common factor of them be x अब यदि इनका common factor x है तो उससे हम multiply करेंगे तो सबके notes का number मिल जाएगा so number of rupees 100 notes is equal to 2x number of rupees 50 notes is equal to 3x and number of rupees 10 notes is equal to 5x तो अब हमने number of notes तो find out कर लिए अब इन notes से amount कितनी हुई वो पहले हमको निकालना है so amount from rupees 100 notes 100 rupees के 2x note थे so amount कितनी होगी 2x into 100 rupees 200x अब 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 अमाउंट from rupees 50 note 50 रुपे की 3x note थे तो 3x into 50 rupees 150x हो गए ठीक है और amount from rupees 10 note 10 rupees के 5x note थे so 5x into 10 rupees 50x तो इस तरीके से हमको x के form में amount पता चल गए rupees 200x rupees 150x and rupees 50x यह x के form में amount पता चली पर हम so total amount कितनी हो जाएगी rupees 200x plus rupees 150x plus 50x total है थे हम add कर देंगे तो rupees 400x हो जाएगी but हमको total amount given है total amount is equals to rupees 4 lakh तब यह दोनो total amount equal होनी चाहिए so 400x is equals to 4 lakh अब दोनो side हम 400 से divide करें तो 400x by 400 is equals to 4 lakh by 400 so x is equals to 1000 x की वेली यह दी 1000 आ रही है मितलब हम number of notes निकाल सकते है so number of rupees 100 notes is equals to 2x is equals to 2 into 1000 2000 ठीक है x की वेली 1000 में निकाले हम तो 1000 रखेंगे तो 100 rupees के 2000 notes हो गए so number of rupees 50 notes is equals to 3x is equals to 3 into 1000 3000 and number of rupees 10 notes 5x is equals to 5 into 1000 5000 तो इस तरीके से हम हर एक टाइप के notes का number find out कर सकते हैं अब हमारे पस notes का number मिल गया उससे हम amount निकालके add करके देखेंगे तो 4 lakh होना चाहिए इस तरीके से हम अपने कोई answer की checking भी कर सकते हैं next question question number 15 I have a total of rupees 300 in coins of denomination rupees 1, rupees 2 and rupees 5 the number of rupees 2 coin is 3 times the number of rupees 5 coins the total number of coins is 160 how many coins of each denomination are with me अब यहाँ पर question में क्या दिया है मेरे हमारे पास मेरे पास 300 रुपे के कोई है जो की 1 रुपी, 2 रुपी और 5 रुपी के form में है यहाँ पर हमको 2 रुपी का कोई 5 रुपी के कोई का 3 times दिया है और total coins 160 है तो total कितने कोई हर एक टाइब के कितने कोई है यह हमको find out करना है तो यहाँ पर देखिए 2 रुपे का कोई 5 रुपी के कोई का 3 times है मतलब 5 रुपी का कोई यदि हमको पता चले तो हम 2 रुपे के कोई निकाल सकते है तो अब हम यहाँ पर first 5 रुपी के कोई को X एकस एजियूम करेंगे let the number of रुपी का कोई बी X so given क्या हमको number of रुपी कोई मतलब 3 into number of रुपी 5 कोई मतलब 2 रुपे के कितने कोई हो जाएंगे 3 X यदि 5 रुपी के X कोई है तो 2 रुपी के 3 times मतलब 3 X हो जाएंगे अब टोटल कोई हमको दिया है 160 so 1 रुपी की कितनी कोई हो गए 5 रुपी और 2 रुपी के कोई 160 में से माइनस करेंगे so 160 minus in bracket X plus 3 X that means 160 minus 4 X अब एक रुपे के कोई हो गए 160 minus 4 X अब सभी टाइप के कोई का number मालूम हो गया तो अब हम उससे उसके amount निका लेंगे तो amount from रुपी 5 coins 5 into X क्योंकि X कोई थे तो 5 into X 5 X हो गए अब amount from रुपी 2 coin 2 रुपे के कोई हमारे पस 3 X थे तो कितने रुपे हो जाएंगे उसके 2 into 3 X रुपी 6 X और amount from रुपी 1 कोई एक रुपे के हमारे पस 160 minus 4 X point है तो उसका amount हो जाएगा into 1 कर देंगे तो 160 minus 4 X रुपी हो जाएंगे तब ये तीनों हमको X के form में amount मिला है और हमको total amount दिया है रुपी 300 तो ये तीनों X के form में जो amount है उनका addition 300 आना चाहिए So 5 X plus 6 X plus 160 minus 4 X is equals to 300 5 X plus 6 X 11 X हो गया minus 4 X करेंगे तो 7 X So 7 X plus 160 is equals to 300 ये हमारा equation form हो गया अब इस equation को solve करके हम X की value find out कर सकते हैं और ये एक्स की value हमको मिल जाएगे तो हर एक type के coins का जो number है वो हम निकाल सकते हैं अब इसके आगे का आपको solve करना है Now question number 16 The organizers of an SA competition decided that a winner in the competition gets a prize of Rs. 100 and participants who does not win gets a prize of Rs. 25 The total prize money distributed is Rs. 3000 Find the number of winners if the total number of participant is 63 तब question में हमको क्या दिया है कि एक organizer है जिसने SA competition organize किया है उसमें उसने क्या decide किया है कि जितने भी participant होंगे उसमें से जो winners होंगे उनको 100-100 Rs. price दिया जाएगा और ऐसे participant जिनने participate तो किया है पर winners नहीं है तो हर एक को 25-25 Rs. दिया जाएगा तो इस तरीके से जितना भी price बाटा गया है उसमें 3000 Rs. का distribution किया गया है तो हमको find out करना है कि number of winners कितने है यदि total participant 63 है तो उसमें से winners कितने है तो अब हम assume करेंगे कि यदि total participant 6 let the number of winners be x ठीक है तो यहाँ पर हमने क्या assume कि winners कितने है एक्स है और हमको given है total participant 63 so the number of participant who does not win मतलब ऐसे जोनोंने participant किया है पर जो जीते नहीं है उनका number कितना हो जाएगा 63-x क्योंकि x तो win हो गए तो जो win नहीं होए वो कितने हो गए 63-x तो अब हमको given है कि each winner get a price of rupees 100 हर एक winner को 100 rupees prize मिला है मतलब total हमने x winners को 100-100 rupees दिये तो total कितना amount हमने winners को दिया amount distributed to x winners is equals to x into 100 is equals to rupees 100x मतलब winners को 100x rupees दे दिये हमने हर एक को 100-100 करके तीक है अब हमको given क्या है each participant who does not win get a price of rupees 25 जो participant है और जो जीते नहीं है उनको हमने 25-25 rupees price दिया है तो कितने participants जीते नहीं थे 63-x तो उन सभी को 25 rupees मिला तो total amount distributed to the participant who does not win जो जीता नहीं है उनको कितने total amount दिये गा है 63-x ऐसे लोगों को 25 दिया मतलब 63-x into 25 अब 25 वेदे हम अंदर multiply करें तो 1575-25x हो जाएगा तो इतना amount हमने जो नहीं जीते हैं उनको दिया है अब हमने total amount कितना हमने distribute किया था 3000 rupees और उसमें से 100x rupees जीतने वालों को दिया है और 1575-25x rupees जो नहीं जीते हैं उनको दिया है तो दोनों का addition हमारा 3000 होना चाहिए तो 100x plus 1575-25x is equal to 3000 तो 100x minus 25x हो गया 75x plus 1575 is equal to 3000 यह हमारा equation बन गया अब हम क्या करेंगे दोनों साइट से 1575- करेंगे तो हमको मिलेगा 75x is equal to 1425 अब हम दोनों साइट 75x से डिवाइट कर देंगे 1900 रूपीज winners को दे दिये और कितने जो winners नहीं थे 63 में से 19 minus कर देंगे तो उतने winners नहीं है तो उनको हमने 25-25 रूपीज दिया तो उससे amount निकालेंगे और यह amount add करेंगे तो 3000 होना चाहिए इसको आप चेक करके देख सकते हैं यह तो हो गया exercise 2.2 अब हम next topic पे जाएंगे हमारा next topic क्या है solving equations having the variable on both side ऐसे equations हमको solve करने है जिसके दोनों side में variable है तो उसका example 12 देखिए 2x minus 3 is equals to x plus 2 यह जो equation है उसके दोनों side में x है तो इस type के question solve करते समय हम एक बात ध्यान में रखेंगे कि दोनों side में तो variable है तो जिस side में variable की power ज्यादा है जिस side में variable का coefficient बड़ा है उसको हम left side में रखेंगे तो यहाँ पर 2x बड़ा है x से तो 2x left side में होना चाहिए और वो already है left side में यदि नहीं होगा तो पूरी की पूरी side exchange करके हम उसको left side में ले आएंगे ऐसा क्यों करना है क्योंकि x की value positive left side हमेशा हमको positive मिलना चाहिए उसकी लिए तो इधर हमने 2x minus 3 is equal to x plus 2 अब हम क्या करेंगे left side का minus 3 right side में transpose करेंगे transpose minus 3 to RHS यदि minus 3 को हम दुसरे side में लेके जा रहे हैं तो उसका sign change होगा minus 3 का plus 3 होगा students यहाँ ध्यान दीजे यदि 2x minus 3 इसको पूरा का पूरा यदि हम side change करेंगे और x plus 2 को पूरा का पूरा इस तरफ ले आएंगे तो sign change नहीं होता यदि सरिफ हम minus 3 को ले जा रहे हैं तो side change करके plus 3 हो जाएगा क्योंकि 3 subtraction में है so 2x is equal to x plus 2 plus 3 means 2x is equal to x plus 5 अब हम x x एक side में करेंगे मतलब left side में तो x को यदि हम left side में ले किया है तो x addition में है तो subtraction में हो जाएगा transpose x to lhs 2x minus x is equal to 5 so 2x minus x x हो जाएगा तो x is equal to 5 यह हो गया हमारा solution इसको हम check कर सकते है checking put x is equal to 5 in lhs of lhs and rhs of given equation अब यहां ध्यान दो हम x की value lhs और rhs दोनों में रखेंगे checking करते समय क्योंकि दोनों में variable है तो पहले lhs लेंगे दोनों एक सत नहीं solve करना है पहले lhs लेंगे 2x minus 3 is equals to 2 into 5 minus 3 10 minus 3 is 7 अब rhs करेंगे x plus 2 5 plus 7 अब यहां पर lhs और rhs दोनों 7 आ गया so solution x is equals to 5 is correct next example example 13 solve 5x plus 7 by 2 equals to 3 by 2 x minus 14 तो हमारे equation है 5x plus 7 by 2 equals to 3 by 2 x minus 14 तो सबसे पहले हम एक काम करेंगे जो denominator में जो number है मतलब हम denominator का number हम यहां से हटाएंगे तो denominator में देख रहे हैं हम दोनों side में 2,2 number है तो हम यदि दोनों side को 2 से multiply कर दे तो denominator cancel हो जाएगा और multiplication दोनों side में करना है मतलब दोनों side के हर एक term को multiply करना है So multiply both side by 2 2 into 5x plus 2 into 7 by 2 is equals to 2 into 3 by 2x minus 2 into 14 मतलब हम दोनों side के हर एक term को 2 से multiply कर रहे है तो देखिए second term 2 into 7 by 2 का 2, 2 cancel हो जाएगा और 2 into 3 by 2x का 2, 2 cancel हो जाएगा multiplication हमेशा एक ही term में होता है दूसरे term को हम multiply divide नहीं कर सकते है तो यहाँ पर देखिए 2 into 5x 10x हो गया और 2 to cancel होके इधर plus 7 बचा और right side में 3x minus 2 into 14 28 हो गया तो हमारे equation आया 10x plus 7 is equals to 3x minus 28 यहाँ हमने सबसे पहले क्या क्या denominator में यदि कुछ number है तो उसको हटाने के लिए जिस number से हम multiply करके वो cancel होगा उस number से दोनों side multiply करते है और simple equation में पहले उसको convert करेंगे अब हम क्या करेंगे 3x को left side पे transpose करेंगे तो हो जाएगा minus 3x 10x plus 7 minus 3x is equals to minus 28 तो 10x minus 3x हो गया 7x 7x plus 7 is equals to minus 28 28 का sign minus है वो नहीं हटेगा वो वैसा का वैसा ही रहेगा अब हम 7 को right side में transpose करेंगे तो plus 7 minus 7 हो जाएगा So 7x is equals to minus 28 minus 7 कितना हो गया? 7x is equals to minus 35 अब x के साथ 7 multiplication में है यदि हम उसको right side में transpose करेंगे तो divide होगा multiplication का division हो जाएगा So x is equals to minus 35 by 7 So x is equals to minus 5 यह हमको x के value minus 5 मिली है वो हमारा solution है अब हम इसको check करेंगे put x is equals to minus 5 in LHS and RHS of given equation अब हम दोनों side में रखेंगे क्योंकि दोनों side में variable है पहले हम LHS को solve करेंगे हमको LHS दिया है 5x plus 7 by 2 तो x की value रखेंगे हम 5 into minus 5 plus 7 by 2 means minus 25 plus 7 by 2 अब इसको यह हम solve करेंगे तो LCM 2 आएगा और minus 50 plus 7 आएगा तो minus 50 plus 7 कितना हो जाएगा minus 43 by 2 यह हो गया LHS अब RHS को solve करेंगे RHS हमको दिया है 3 by 2 x minus 14 तो 3 by 2 into minus 5 minus 14 so which is equals to minus 15 by 2 minus 14 so LCM निकालेंगे तो minus 15 minus 28 by 2 हो जाएगा जो कि minus 43 by 2 के equal आएगा अब हम देख रहे हैं कि LHS RHS equal है so solution x is equals to minus 5 is correct तो इस तरीके से हम अपने examples solve किये हैं अब हम exercise का एक ही question discuss करेंगे बाकी questions आपको solve करने हैं exercise question number 7 x is equals to 4 by 5 into x plus 10 x is equals to 4 by 5 in bracket x plus 10 तो इस टाइप का हमको question दिया है इसमें हमको bracket के पहले 4 by 5 दिया है तो पहले हम क्या करेंगे bracket के पहले जो 4 by 5 दिया है उसको अंदर multiply कर देंगे bracket के अंदर सभी term के साथ so x is equals to 4 by 5 into x 4 by 5 x plus 4 by 5 into 10 तो 5 से 10 को हम divide कर सकते हैं 2 आएगा तो 4 into 2 8 हो जाएगा तो हमारा value कितना है x is equals to 4 by 5 x plus 8 हो गया अब यह हमारा equation बन गया अब इसमें division में देखे 5 दिख रहा है तो अब division का 5 यह हमको हटाना है तो हमको दोनों side 5 से multiply करना पड़ेगा या फिर इसको हम 5 से multiply भी कर सकते हैं या फिर हम direct 4 by 5 को transpose कर देंगे तो 4 by 5 को यह हम left side में transpose करेंगे तो x minus 4 by 5 हो जाएगा x minus 4 by 5 x is equals to 8 हो जाएगा अब x minus 4 by 5 x को हम LCM से solve कर लेंगे LCM 5 और numerator हो जाएगा 5 x minus 4 x so 5 x minus 4 x by 5 is equals to 8 x by 5 is equals to 8 so x is equals to 8 into 5 40 हो जाएगा तो इस तरी के से हम solution 40 हमने solve कर के लाया है अब इसके हम checking करेंगे put x is equals to 14 in LHS and RHS दोनों side रखेंगे तो LHS हमको x दिया है तो x is equals to 40 so RHS 4 by 5 in bracket x plus 10 4 by 5 in bracket 40 plus 10 और 40 plus 10 means 50 so 4 by 5 into 50 5 से divide करेंगे तो 10 आजाएगा 4 into 10 40 अब LHS और RHS दोनों equal है तो solution x is equals to 40 is correct तो यह हमने exercise का एक question solve किया है अब देखिए exercise का एक और question देखिए question number 10 अब question number 10 में हमको 3m is equals to 5m minus 8 by 5 दिया था तो अब हम यहाँ पर देख रहे हैं कि 3m में 3 coefficient छोटा है और 5m में 5 coefficient बड़ा है तो मैंने क्या कहा था आपको कि जिसका coefficient बड़ा होगा variable का वो left side में होना चाहिए तो मैं पूरी की पूरी side इधर से उधर कर दूंगे तो 5m minus 8 by 5 is equals to 3m इधि हम पूरी की पूरी side इधर उधर करेंगे तो value में change नहीं आएगा और यह हम ऐसा क्यों करते हैं क्योंकि हमको m की value निकालनी है minus m की नहीं last m को minus हमने आना चाहिए m आना चाहिए इसके लिए हमने ऐसा किया है और इधि ऐसा नहीं करेंगे तो last m हमको minus में value में लेगी जिसको हमको बाद में positive करना पड़ेगा तो इसके लिए हमने इसको ऐसा किया है तो अब हम 3m को एक side में ले आएंगे transpose करके तो 5m minus 3m minus 8 by 5 is equal to इस side में कुछ भी नहीं बचेगा transpose करेंगे तो 2m is equal to 0 plus 8 by 5 so 2m is equal to 8 by 5 दोनों side हम 2 से रिडिवाइट कर देंगे तो m is equal to 8 by 2 into 5 means m is equal to 4 by 5 आगया अब इसके आप checking कर सकते हैं तो इस तरीके से हमने कुछ example discuss किया है इसको एक बार फिर से revise कीजिए और सारे examples और exercise के question solve कीजए Thank you करेंगे